हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करने वाले हैं, बात नहीं करनी गाइस, मैं हमेशा ही ऐसे ही बोलता हूँ। आज हम कुश्ती लड़ाने वाले हैं, ये भी हमेशा ही बोलता हूँ। Moto G sixty two versus Vivo T one five G. तो दोनों ही फ़ोन काफ़ी डिसेंट डिसेंट है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि बॉक्स में हमें और कुछ मिलता है फ़ोन के सिवा। दोनों के फ़ोन में phone charger, cable, property papers और 3.5 पॉइंट फाइव एम एम टू मतलब 3.5 एम एम जो है ना हेडफोन जैक, वो दोनों ही फ़ोन में आता है। और यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा बॉक्स बॉक्स कंटेंट दिया गया है। तो चलिए अब बात करते हैं हम एक बार अपने लैपटॉप को। हाँ, तो दोनों ही फ़ोन में जो फ्रेम्स आते हैं वो प्लास्टिक के हैं, I mean plastic के हैं। और जो बैक है ना वो भी प्लास्टिक की है। जो प्रोटेक्शन है दोनों के डिस्प्ले पे, वीवो पे है पांडू ग्लास की प्रोटेक्शन, और जो मोटोरोला के ऊपर है ना वो है मोटोरोला पे पांडू ग्लास की प्रोटेक्शन मिलती है, और वीवो पे शॉर्ट सेंसेशन अप ग्लास की, जो वीवो हमेशा हर बार यूज़ करता है। और जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि 3.5 पॉइंट फाइव एम एम टू मतलब 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक का गड्ढा हमें दोनों ही फ़ोन्स में मिलता है गाइस, क्योंकि आजकल तो फ्लैगशिप में मिसिंग रहता है, लेकिन आजकल बजट फ़ोन में भी दिखता है ज़्यादातर। तो चलिए अब बात करते हैं हम डिस्प्ले के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वीवो के डिस्प्ले के बारे में। तो वीवो में हमें मिलता है 6.58 इंच का full H D plus I P S L C D display, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। मोटरो मोटोरोला जो भी है ना, तो वो भी 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। मतलब दोनों ने काफ़ी अच्छा काम किया है। मोटोरोला में जो डिस्प्ले हमें मिलता है वो है 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display. मतलब दोनों में एल सी डी डिस्प्ले दोनों ही बैटरी एफिशिएंट नहीं है, दोनों popup popup colour show नहीं कर पाएंगे। दोनों में हमें 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। और, और जो वीवो के डिस्प्ले की मुस्कान की चमकान है ना, वो four hundred and sixty NEET sixty nits है, और जो मोटोरोला की है ना वो 600 नीट्स है, 600 मतलब 600। तो है ना यहाँ पे हमें मोटोरोला की जो ब्राइटनेस है ना वो काफ़ी अच्छी दी गई है, क्योंकि वीवो के डिस्प्ले इतने मज़ेदार नहीं होते गाइस, ठीक ठाक डिसेंट होते हैं, ज़्यादातर डिसेंट ही होते हैं। और दोनों में ही हमें मतलब दोनों में नहीं, वीवो में हमें वाटर ड्रॉप नॉच मिलती है और मोटोरोला में सेंटर पंच होल कटआउट मिलता है। मतलब मोटोरोला है ना कुछ ज़्यादा ही मॉडर्न दिखता है। चलिए अब बात करते हैं हम चिपसेट के बारे में। तो दोनों ही फ़ोन्स में हमें मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 5G। जैसे कि इसकी जो पहचान है ना वो है कि 4K को सपोर्ट ही नहीं करना, मतलब उसके साथ रिश्ता ही नहीं जुड़ना, शादी ही नहीं करनी उसके साथ। यहाँ पे ना ये प्रोसेसर है ना गेमिंग वाइज काफ़ी अच्छा है, लेकिन इतना घटिया प्रोसेसर ये गेमिंग तो हैंडल कर लेता है, लेकिन कैमरा में 4K support नहीं मिलता, डिस्प्ले पर ये 4K वीडियो नहीं प्लेबैक कर सकता, तो क्या फ़ायदा इस चिपसेट का देने का। बस 5G के नाम पर चूना लगाया गया है। ये प्रोसेसर सिर्फ 5G के लिए अच्छा है। तो दोनों ही, मतलब दोनों नहीं, मोटोरोला में हमें मिलती है I P fifty to की रेटिंग और वीवो में हमें कोई रेटिंग मिलती नहीं है, बस स्प्लैश प्रूफ के नाम से हमें दिया है वीवो ने ये फ़ोन। लेकिन मुझे ज़्यादातर है ना मोटोरोला के स्पेक्स पसंद आ रहे गाइस। बताता हूँ मैं आपको कौन सा लेना चाहिए लास्ट में, अभी नहीं। चलिए एक बार सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं। मोटोरोला में हमें मिलता है माई you x जो कि एंड्रॉयड 12 पे बेस्ड है, और वीवो में हमें फनटच ओ एस 12.1 मिलता है जो कि एंड्रॉयड 12 पे बेस्ड है। तो कचरा भर भर के दिया है वीवो वालों ने, इतना भर भर के कचरा दिया है किसी ने सोची ना होगी। लेकिन मोटोरोला ने वाह क्या चुम्मेश्वरी काम किया है, क्योंकि इतना साफ यूआई है इनका, इतना साफ, मतलब close to stock Android, stock Android मतलब क्लोज टू नहीं, पूरा स्टॉक एंड्रॉयड ही है गूगल जैसा। मतलब नो ब्लोटवेयर, नो एड्स मिलते हैं हमें, घंटा एड्स मिलते हैं इसमें, एक भी एड्स नहीं आएंगे मोटोरोला में। मोटोरोला ने हमें प्रॉमिस किए है एक साल का मेजर एंड्रॉयड अपडेट्स और तीन साल के मेजर सिक्योरिटी पैचेस। तो एक साल है ना काफ़ी डिसेंट नंबर है, दो साल एटलीस्ट होना चाहिए था, वन प्लस प्रोवाइड करता है इतने। और वीवो ने तो भाई बाजी ही मार दी, अपडेट्स ही नहीं बताए। Vivo V twenty five pro ना उसमें भी नहीं बताए, मतलब अपडेट्स बताओ मत तुम लोग, और फ़ोन में बग आने दो, सॉफ्टवेयर भी मत डालो, ऐसे ही फ़ोन बेचते रहो, क्या फ़ायदा तुम कंपनी को। ये ना ऐसा करते हैं ना तब ऐसा दिल खुश नहीं, ऐसा मूड खराब हो जाता है पूरा। तो दोनों में हमें मिलती 5000 थाउजेंड एम एच की लॉन्ग लास्टिंग बैटरी, जो आपको एक दिन से ज़्यादा बैकअप निकाल दे सकती है। डिपेंड करता है कि आप कितना यूज़ करते हो। मोटोरोला मोटोरोला में हमें 20 वाट की चार्जिंग मिलती है, टर्बो चार्जिंग, और वीवो में हमें 18 वाट की फ्लैश चार्जिंग मिलती है। मतलब दोनों ने काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट कटिंग की है यहाँ पे। तो चार्जिंग है ना एटलीस्ट फास्ट देनी चाहिए थी, क्योंकि ओप्पो के जो सस्ते नशे वाले घटिया फ़ोन्स आते हैं ना, उसमें भी थर्टी थ्री what का सुपर वुक चार्जर आता है। यहाँ पे हम अभी ये अठारह वाट पे ही अटके हुए कब सुधरेंगे पता नहीं। हज़ार बार बोला है कि फास्ट चार्जर दिया करो, फास्ट चार्जर दिया करो। हर एक टेक यूट्यूबर बोलता है फास्ट चार्जर दो, लेकिन सुनते ही नहीं है। चलिए एक बार दोनों के आंखों के बारे में बात कर ले, मतलब आई आई चेकअप करते। अरे मतलब कैमरा तो मोटोरोला में हमें मिलता है, मोटोरोला का सस्पेंस मतलब सस्पिशियस बनाना है हमें कैमरा का सेटअप। तो पहले हम वीवो को बताते हैं। वीवो वीवो में हमें मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, ये अच्छी बात है। और आपको मैं और जो बताने वाला हूँ उससे सुन के आप चौंक जाओगे। दो प्लस दो का सेटअप मिलता है यहाँ पे, मतलब क्या फ़ायदा यार गाइस। डेप्थ और मैक्रो क्या क्यों देते क्यों है? एक सिंगल कैमरा दो पचास मेगापिक्सल का, नहीं तो थर्टी टू मेगापिक्सल का तो काम का दो ना यार तुम लोग, क्यों ये बच्चे बच्चे दे रहे हो? सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी यहाँ पे अच्छा काम है। मोटोरोला में हमें सेटअप मिलता है fifty plus eight plus two का, मतलब दोनों में हमें मैक्रो कैमरा मिलता है, लेकिन मोटोरोला ने हमें एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भी दिया है। तो यहाँ पे मोटोरोला ने अच्छी बात काम मतलब काम की बात की है, लेकिन जो वीवो है ना दो दो के बच्चे देता ही है। मोटोरोला ने इस बार भी बाजी मारी, सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी है और साथ ही साथ दोनों ही phone full H D recording support करते फ्रंट एंड बैक से। बस मोटो ही यहाँ पे अकेला है जो फ्रंट कैमरा में ten eighty P sixty F P S को सपोर्ट करता है। चलिए अब बात करते हैं हम कनेक्टिविटी के बारे में। तो वीवो में हमें दोनों ही फ़ोन फाइव जी वैसे गाइस, तो वीवो में हमें मिलते हैं, मुझे बताने में मुझे नहीं वीवो को शर्म आ रही है कि इन्होंने दो बैंड्स दिए बस, कितने? दो, मतलब फाइव जी अभी जस्ट आने ही वाला है और दो बैंड्स दिए, क्या फ़ायदा गाइस, इतना घटिया फ़ोन कोई बनाता है? और मोटोरोला ने इतना अच्छा काम किया, ग्यारह फाइव जी बैंड्स दिए, मतलब ज़्यादा फाइव जी बैंड्स है ना तो फ़ोन के साथ फ्यूचर प्रूफ बन जाता है। और मोटोरोला और एक जगह बाजी मार जाता है कि मोटोरोला में हमें डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं जो कि डॉल्बी आंटी को सपोर्ट करते हैं, आंटी नहीं बहना, मतलब डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। मतलब काफ़ी अच्छा आपका जो वीडियो वीविंग एक्सपीरियंस है ना वो काफ़ी अच्छा होगा। और वीवो में हमें सिंगल स्पीकर्स मिलते हैं, मतलब कॉस्ट कटिंग पे कॉस्ट कटिंग करते जा रही है। यू आई भी भंगार, मतलब कैमरा ही भंगार, मतलब चार्जिंग भी भंगार, सब कुछ भंगार ही है। ये फ़ोन ही भंगार वाले को बेच दो ना, क्या फ़ायदा है इस इसको बनाने का।
और मोटोरोला और एक जगह बाजी मारता है तो वहाँ पे मोटोरोला में हमें मिलती है थिंक शील्ड की एक सिक्योरिटी, जो कि एक्स्ट्रा लेयर ऑफ सिक्योरिटी होती है, आपको जैसे पता है। और वहाँ पे हमें दोनों में हमें फेस लॉक, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है। मतलब इन डिस्प्ले होना चाहिए था मेरे ख्याल से, लेकिन इन्हें गेमिंग पे ज़्यादा फोकस किया है इन लोगों ने, तो इसलिए इन्होंने six ninety five five G chip दी है। तो गाइस मैंने हाथ में यहाँ पे लैपटॉप ले लिया है, ये डेल का लैपटॉप है, क्योंकि मुझे वो छोटे छोटे नंबर्स नहीं दिख रहे थे ना गाइस। तो प्राइस के बारे में बात कर रहे करते हैं अभी। वीवो के जो फोर वन ट्वेंटी एट की प्राइस है, four G B RAM one twenty eight की प्राइस है, वो है fifteen thousand nine hundred and ninety और सिक्स वन ट्वेंटी एट की है sixteen thousand nine hundred and ninety, eight eight one twenty eight की है उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे और जो उसकी प्राइस है ना मोटोरोला की वो है सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए है सेवनटीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन और एट वन ट्वेंटी एट के लिए है नाइनटीन ट्रिपल नाइन। मतलब यहाँ पे ना ये लैपटॉप को है ना मैं पहले बंद कर लेता हूँ आपके सामने, काफ़ी बाक बक बक कर रहा है ये। तो है ना यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट मोटोरोला ही रिकमेंडेड, क्योंकि मोटोरोला में काफ़ी अच्छे फीचर्स मिलते हैं, ज़्यादा five G bands, I P rating भी है, दो वाट की ज़्यादा फास्ट चार्जिंग भी है, कैमरा का सेटअप भी अच्छा है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा है, गेमिंग के लिए प्रोसेसर भी काफ़ी दोनों में सेम ही सेम ही मिलता है। तो हंड्रेड परसेंट मुझसे रिकमेंडेड गाइस, रिकमेंडेड कि आप motorola G62 की तरफ जाओ, क्योंकि ज़्यादा अच्छे फीचर्स है और ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी। और एक चीज़ और करनी है आपको गाइस, जो सब्सक्राइब बटन का जो नट है ना उसका स्क्रू वो ढीला हो गया होगा ना, तो उसे ना वो लाल होगा ना, तो उसे ऐसा आपके पास बहाना होगा, तो उससे वो टाइट कर दो, क्योंकि वो ग्रे हो जाए। और हमारे सब्सक्राइबर है ना बढ़ नहीं रही गाइस, कुछ लोग है ना अनसब्सक्राइब कर दे रहे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन को ठोक दो। और फिलहाल के लिए बाय गाइस।